अयोध्या घूमने का मन है तो यहाँ का भी कर सकते हैं प्लान। आप रामनगरी अयोध्या में प्राण प्रतिष्ठा को लेकर लगभग पूरी तैयारी हो चुकी है। 22 जनवरी को राम मंदिर में श्री रामलला की प्राण प्रतिष्ठा की जाएगी। इस यादगार लम्हे का पीएम नरेंद्र मोदी एवं यूपी के सीएम योगी से लेकर कई बड़े दिग्गज राजनेता और हज़ारों साधु संत गवाह होंगे। देश दुनिया से लोग अयोध्या पहुँच रहे हैं। ऐसे में अगर आप भी अयोध्या घूमने का प्लान बना रहे हैं तो वहाँ घूमने लायक कई जगह हैं। जानिए एक नज़र में अयोध्या में घूमने लायक जगहों के बारे में। अयोध्या में कनक भवन बेहतरीन और प्रसिद्ध मंदिरों में से एक है। पुरानी मान्यता है कि यह भवन भगवान श्री राम जी से विवाह के तुरंत बाद देवी सीता को महारानी कैकेयी द्वारा उपहार में दिया गया था। ये देवी सीता और भगवान राम का निजी महल है। बहु बेगम का मकबरा। अयोध्या स्थित बहु बेगम के मकबरे को पूर्वांचल का ताजमहल कहा जाता है। इसे अवध के तीसरे नवाब शुजाउद्दौला ने सैकड़ों साल पहले अपनी पत्नी की याद में यह मकबरा बनवाया था। गुलाब बाड़ी। गुलाब बाड़ी शहर के सबसे सुंदर बगीचों में से एक है। यहाँ की हरियाली मनमोहक है। अवध के तीसरे नवाब शुजाउद्दौला और उनके परिजनों की यहाँ समाधि बानी हुई है। यहाँ शानदार मकबरा है, जो विशाल दीवारों से घिरा हुआ है। आठवीं सदी में इस बगीचे में रंगीन गुलाब की कई वैरायटी लगाई गई है। यहाँ की हरियाली में एक अजीब सा सुकून मिल सकता है। तुलसी स्मारक भवन। महान संत कवि गोस्वामी तुलसीदास जी के नाम तुलसी स्मारक भवन समर्पित है। यहाँ हर रोज प्रार्थना, भक्ति संगीत और धार्मिक प्रवचन आयोजित होते हैं। परिसर में स्थित अयोध्या शोध संस्थान के पास गोस्वामी तुलसीदास पर साहित्यिक रचनाओं का एक बड़ा भंडार है। हनुमानगढ़ी। अयोध्या का हनुमानगढ़ी बहुत मशहूर है। यहाँ एक गुफा है जिसको लेकर कहा जाता है कि यहाँ हनुमान जी विराजते हैं। यहाँ मन को एक अजीब सा सुकून का एहसास हो सकता है। सरयू घाट। अयोध्या में सरयू घाट आकर्षण का केंद्र है। ये सरयू नदी के तट पर है। रामनवमी, दीपावली, विजयादशमी जैसे पर्व पर यहाँ हज़ारों की संख्या में लोग आते हैं। नागेश्वरनाथ मंदिर। ऐसा कहा जाता है कि नागेश्वर नाथ मंदिर को भगवान राम के पुत्र कुश ने बनवाया था। माना जाता है जब कुश सरयू नदी में नहा रहे थे तो उनका बाजूबंद खो गया था। बाजूबंद एक नाग कन्या को मिला जिसे कुश से लगाव हो गया। वह शिव भक्त थी। कुश ने उसके लिए यह मंदिर बनवाया था। मोती महल। मोती महल फैजाबाद में एक स्मारक है। इसका अपना ऐतिहासिक और सांस्कृतिक महत्व है। मोती महल को अक्सर पल पैलेस कहा जाता है।
और भी ऐसी तरह तरह की न्यूज़ को देखने के लिए हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर क्लिक करें। इससे हमारे आने वाली न्यूज़ की नोटिफिकेशन आप लोगों को सबसे पहले मिले।